Hey guys, I am your friend, your teacher NISHA SHARMA. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are good. So, uh, आज का जो टॉपिक है वो चाइल्ड साइकोलॉजी से रिलेटेड है, चाइल्ड डेवलपमेंट से रिलेटेड है और ये हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे वो HTET है, CTET है, UPTET है, आर टेट है, REET है, REET प्लस बी है, K.V.S है, इवन English literature में भी ये टॉपिक उतना ही इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि English literature की थ्योरीज में भी कहीं ना कहीं ये टॉपिक आ जाता है। But special I dedicate this topic to child psychology student, child development student. So guys, child psychology में ये टॉपिक जो मैंने आज लिया ये बहुत खास और स्पेशल होने वाला है। ये टॉपिक क्यों है ये टॉपिक बहुत स्पेशल? क्योंकि किसी भी बुक में आपको मिलेगा नहीं इस तरीके से जिस तरीके से मैंने इसको क्रिएट किया है और मैं ये टॉपिक आपको कंप्लीट करवाने वाली हूँ। ये वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होने वाली है, जरूर देखना। डोंट थिंक सो कि ये ब्लैक बोर्ड पे नहीं है, you will find something unique and different. हाँ, इंग्लिश में लिखा है तो डोंट बी कंफ्यूज, मैं हिंदी में बोलूँगी, इंग्लिश में बोलूँगी, बाईलिंगुअल एक्सप्लेन करूँगी, सो डोंट वरी। तो हम बात कर लेते हैं गाइस Sigmund Freud की। आप लोगों ने बहुत सुना होगा Sigmund Freud का नाम। Sigmund Freud कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है जहां इसका एक या दो क्वेश्चन नहीं मिलता, खासकर PGT लेवल पे तो Sigmund Freud जरूर मिलता है। तो Sigmund Freud ने जो दिया था वो साइक्लो, साइको एनालिसिस जो है डेवलपमेंट दिया था, psychosexual development दिया था। मतलब क्या है, उसने बच्चे की पर्सनैलिटी को साइको मतलब इंटरनली एनालाइज किया था, सेक्सुअल फॉर्म में एनालाइज किया था। तो जो साइको एनालिसिस है वो given by Sigmund Freud. You just remember one thing. पहला क्वेश्चन, साइको एनालिसिस मतलब मनोविश्लेषण, मनोविश्लेषणवाद की जो थीम है, जो थ्योरी है, मनोलैंगिकता की जो थ्योरी है वो किसने दिया था? Sigmund Freud ने दिया था। And nineteen century, you can say late nineteen century, मतलब लास्ट ऑफ एटीन जो वाला सीरीज होता है। इसके अंदर क्या है, फोकस करता है ये ह्यूमन माइंड के अंदर रिलेशंस बिटवीन डिजायर, ड्रीम्स, मतलब क्या ह्यूमन माइंड है, क्या ह्यूमन माइंड की रिलेशंस है, क्या हमारे ड्रीम्स है, क्या हम सोचते हैं, क्या हमारे माइंड्स में चलता रहता है, तो इन सब, किस तरीके से बच्चे सेक्सुअली, अ, लाइफ को सीखते हैं, तो इन सब बातों को जो है अध्ययन किया था Sigmund Freud ने। तो Sigmund Freud की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक थी वो थी इंटरप्रिटेशंस ऑफ ड्रीम्स। तो it's not so important, but, uh, याद रखना इंटरप्रिटेशंस ऑफ ड्रीम जो बुक है वो किसने लिखी थी गाइस? तो Sigmund Freud ने लिखा था। अब Sigmund Freud का टॉपिक पढ़ने के लिए हम इसको थोड़ा सा इजी बनाने के लिए मैं आपको दो तरीके से पढ़ाऊंगी। एक तो इसने जो है माइंड के ऊपर बात की थी, ह्यूमन माइंड के ऊपर, कि ह्यूमन का जो माइंड होता है वो किस तरीके से होता है, कि माइंड की जो अवेयरनेस होती है वो किस तरीके से डील करती है। एक तो इसने इस पे बात की थी और दूसरे इसमें इसने बात की थी मनोलैंगिक विकास की, मतलब psychosexual development की, जो हमेशा PGT exams में आता है, फाइव स्टेजेस में दिया था, जो पर्सनैलिटी के चैप्टर का भी एक पार्ट आप कह सकते हो। It's also the part of personality chapter, ठीक है। बट मैंने फ्रायड को अलग से बना दिया ताकि, अ, एग्जाम में कभी कोई क्वेश्चन गलत ना हो। तो Sigmund Freud ने सबसे पहले तो ह्यूमन का जो माइंड है, ह्यूमन की जो साइकी है, ह्यूमन माइंड की जो अवेयरनेस है, उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, इड, Ego और SuperEgo. I D id, E G O ego and SuperEgo. Hindi में इनको लिखते हैं इदम, अहम और परा अहम, ठीक है।
इड, Ego और SuperEgo. तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि साइको एनालिटिकल मतलब मनोविश्लेषणवाद की थ्योरी किसने दी है? Sigmund Freud ने। इसने ह्यूमन माइंड को, ह्यूमन दिमाग को, ह्यूमन पर्सनैलिटी को, ह्यूमन अवेयरनेस को कितने पार्ट्स में, इनको लेवल ऑफ अवेयरनेस भी बोल देते हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया? इस थ्री पार्ट्स में। कौन कौन से हैं थ्री पार्ट्स? इड, Ego और SuperEgo. यू कैन से इदम, अहम और परा अहम। अब होता क्या है, इनको थोड़ा सा आप चाहे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, थोड़ा अच्छे समझना, यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है हर एग्जाम में। सबसे पहला है इड। इड होती है I want to do now what no matter. Means इडम पर्सनैलिटी कौन सी होती है कि मुझे कुछ भी करना है, बस अभी करना है। मतलब इस पर्सनैलिटी के अंदर इंसान के अंदर एक सेटिस्फेक्शन नहीं होता। कहने का मतलब एक पागलपन होता है कि मुझे जो भी करना है बस अभी करना है, इसी वक्त करना है, बस इसी वक्त मेरी इच्छा पूरी हो जानी चाहिए। लाइक डैट, जैसे मान लो मैं कोई चीज़ को देख लूँ, आजकल भाई लॉकडाउन चल रहा है, फास्ट फूड खाने का बहुत दिल कर रहा है, वही एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो मेरे सामने आ गया पिज़्ज़ा और मुझे यह कि नहीं मुझे अभी खाना, अभी खाना, अभी खाना है, तो डेट इज़ इदम। मतलब हम किसी भी, अ, अपनी ज़रूरत को, किसी भी नीड को उसी तरीके से तभी की तभी सेटिस्फाइड करना चाहते हैं कि बस मुझे तो अभी चाहिए। छोटे बच्चों में ये चीज़ ज़्यादा पाई जाती है। इसके अलावा जो SuperEgo पर्सनैलिटी होता है, थोड़ा सा समझना पॉइंट को, SuperEgo पर्सनैलिटी कौन सी होती है? ये होता है it's a right to do, भाई क्या सही है बस वो करना चाहिए। भाई जैसे SuperEgo क्या है, यार पिज़्ज़ा खाना बिल्कुल गलत है, कोरोना वायरस में क्या पता कहाँ का वायरस आ जाए, क्या है वो है, तो कहने का मतलब बिल्कुल भाई ये सही है, हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता, मोटे हो जाते हैं। तो इस टाइप से जब मेरा दिमाग सोच रहा है तो मेरे अंदर SuperEgo पर्सनैलिटी है, ठीक है। अब एक तरफ तो इंसान में इदम जो पर्सनैलिटी होती है, बेसिकली Sigmund Freud ने सेक्सुअल एनर्जी से रिलेटेड बताई है कि, अ, जैसे इंसान में सेक्सुअल एनर्जीज होती हैं तो वो कंट्रोल नहीं कर पाता है। आपको पता है बहुत सारे हादसे होते हैं तो इसी वजह से होते हैं, क्योंकि, अ, इन मतलब उसी वक्त वो अपनी सेटिस्फाइड करना चाहता है खुद की नीड्स को, तो इसलिए फ्रायड ने थोड़ा थोड़ा इदम को इस तरीके से भी कोरिलेट करके बताया है। SuperEgo किस टाइप की होती है, जैसे त्याग, बलिदान, महानता, वैल्यूज, मोरलिटी, भाई नहीं लाइफ में ये ठीक है, ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, तो this kind of personality is SuperEgo. तो यू नो इदम इज आल्सो बैड, मतलब इदम भी अच्छा नहीं है और SuperEgo भी अच्छा नहीं है। तो बीच में फ्रायड ने कहा एक और पर्सनैलिटी होती है इंसान में, एक और ह्यूमन माइंड होता है, डेट इज, uh, Ego, मतलब एक और लेवल होता है अवेयरनेस का, वो क्या होता है Ego. Ego अपनी जनरल भाषा में तो क्या होता है अहंकार वाला Ego, बट यहाँ पर अहंकार वाला Ego नहीं है गाइस, ध्यान रखना। ये Ego क्या है, इट्स मे बी कॉम्प्रोमाइज, मतलब जो सिचुएशंस आपको चल रही है, यू कैन से एडजस्टमेंट, एक कड़ी, एक पुल, एक समझौता, जो एडजस्टमेंट होता है वो Ego होता है। एडजस्टमेंट कैसा, जैसे पिज्जा मेरे सामने रखा है और मान लो वो पिज्जा मैंने दो चार दोस्तों में शेयर करना है, तो मैं कहूँ इद-, इदम तो क्या है, नहीं मुझे खाना है, पूरा खाना है, अभी खाना है। Ego क्या है, यार ये गलत है, मतलब मैंने अपने फ्रेंड को भी देना, इनको भी शेयर कर देना चाहिए, मतलब एडजस्टमेंट कर रही हूँ मैं, डेट इज Ego. लेकिन मैं कह रही हूँ नहीं नहीं ये हेल्दी नहीं होता, स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, तो इट्स कॉल्ड SuperEgo. आई थिंक आप समझ गए होंगे। इदम पर्सनैलिटी कौन सी होती है, इदम अवेयरनेस माइंड की, जो किसी भी चीज़ को संतुष्टि करना चाहे। तो आपको एग्जाम में कोई भी स्टेटमेंट दे देंगे कि कोई एक बच्चा है वो उस चीज़ को तुरंत चाहता है, उसको सेटिस्फेक्शन होना चाहिए कि ये तो अभी अभी चाहिए, तो वो Sigmund Freud की किस अवेयरनेस पे काम कर रहा है, मतलब कौन सी पर्सनैलिटी पे काम कर रहा है, इदम पे। या क्वेश्चन आ जाए काम वासना संबंधी जो प्रवृत्तियां होती हैं, यौन ऊर्जा, सेक्सुअल एनर्जीज जो होती हैं, वो फ्रायड की किस टाइप की प्रवृत्ति में पाई जाती है, तो आंसर होगा इड प्रवृत्ति। अब क्वेश्चन आ जाए कौन सा Sigmund Freud के अकॉर्डिंग कौन सी प्रवृत्ति है जो कि एडजस्टमेंट करती है, कॉम्प्रोमाइज करती है, स्टेटमेंट को, मतलब माइंड के लेवल को सेट करती है, तो वो कौन सी होती है? Ego होती है। और SuperEgo कौन सी होती है? जो त्याग, बलिदान, महानता, वैल्यूज, मोरल्टी, इन सबको डील करती है, वो कौन सी होती है गाइस? SuperEgo. एक सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ आपको, तीनों समझ आ जाएंगी। अब जो इदम पर्सनैलिटी होता है वो अनकॉन्शियस माइंड के अंदर होती है। माइंड को थोड़ा सा डिटेल में दोबारा बताऊंगी। जो इदम पर्सनैलिटी होती है वो किस में होती है? अनकॉन्शियस माइंड के अंदर होती है। मतलब जो अपना अनकॉन्शियस माइंड है वो इदम प्रवृत्ति होती है। और जो अनकॉन्शियस माइंड मतलब ह्यूमन माइंड के तीन पार्ट होते हैं, ध्यान से समझ लेना यहाँ से पॉइंट को। ह्यूमन माइंड के थ्री टाइप होते हैं, कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस। कॉन्शियस माइंड वो होता है जो प्रेजेंटली, जैसे आप मेरी सुन रहे हो, मैं एक सिंपल सा आपको एग्जांपल देती हूँ। Sigmund Freud ने जो अपना माइंड है ना, इसको ना एक जैसे बर्फ की चट्टान की तरह ट्रीट कर दिया कि जैसे भाई बर्फ की चट्टान नहीं होती, ऐसे होता है ये इंसान का जो दिमाग है ना। Sigmund Freud क्या कहते हैं कि ह्यूमन माइंड है, ये ध्यान रखना, क्वेश्चन बहुत बार आता है कि ह्यूमन माइंड को बर्फ की चट्टान किसने बोला? Sigmund Freud. ये कहते हैं कि ये कॉन्शियस माइंड होता है, फिर अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस, मतलब बर्फ की एक चट्टान है, ठीक है, उसमें जो थोड़ा सा हिस्सा दिखता है हमें ऊपर ऊपर, वो होता है कॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड मतलब जो माइंड जिससे आप अटेंशन देते हो, मेरी सुन रहे हो, पर्टिकुलर मोमेंट पे जब एक्टिविटीज करते हो, तो आपका चेतन मन होता है, कॉन्शियस माइंड होता है, ठीक है। सबकॉन्शियस माइंड जिसको हम अर्ध चेतन बोलते हैं, ये वाला बीच वाला दिमाग, अर्ध चेतन दिमाग कौन सा होता है जिसके अंदर मतलब अर्ध चेतन माइंड में यू कैन से ये जो आप कोई भी पास्ट का एक्सपीरियंसेस होता है, जैसे कि किसी भी घटना है, मान लो हम कहीं घूमने चले गए थे, तो वो घटना मैं घूम के आ गई, तो हर वक्त थोड़ी ना मुझे याद है, लेकिन अब मेरे फ्रेंड ने आके पूछा यार तू वहाँ गई थी, तुझे वो एक्सपीरियंस कैसा लगा, तो मैं उसको बता रही हूँ, तो वो चीज़ें मेरे सबकॉन्शियस माइंड के अंदर होती है। मतलब सबकॉन्शियस माइंड कौन सा होता है, जो ऊपरी तौर पे तो चीज़ें याद नहीं रहती, लेकिन जनरली हमें चीज़ें याद रहती हैं, और कोई हमसे पूछता है तो फटाफट हम अपने पॉइंट में ले आते हैं, तो वो सबकॉन्शियस माइंड होता है। अनकॉन्शियस माइंड कौन सा होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, क्वेश्चन भी आ सकता है। Sigmund Freud ने किस मन पर जोर दिया है, तो Sigmund Freud ने जो जोर दिया है अनकॉन्शियस माइंड, जिसको हम अचेतन मन बोलते हैं। Sigmund Freud क्या कहता है, जितनी इच्छाएं होती हैं, जितनी फीलिंग्स होती हैं, जितने थॉट्स होते हैं, जो अनकम्प्लीट विशेज होती हैं डे टू डे लाइफ में जो हमारी अधूरी रह जाती हैं, वो सभी इच्छाएं कौन से मन में होती हैं, अनकॉन्शियस। तो क्वेश्चन आता है अनफुलफिल्ड विशेज, जो दमित इच्छाएं होती हैं, उनका भंडार होता है, कौन सी इच्छा भाई, अनकॉन्शियस माइंड, उनका जो है भंडार होता है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर ये चीज़ें कि कॉन्शियस, सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस तीनों माइंड Sigmund Freud के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आए कि अवेयरनेस की, जागरूकता के कितने माइंड Sigmund Freud ने दिए हैं, तीन, कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस। कितने टाइप की ह्यूमन जो है पर्सनैलिटी बताई है, थ्री टाइप की, इड, Ego और SuperEgo. अब ये क्या कहता है कि जो इड जो पर्सनैलिटी है, विट विट ये कहता है कि इड जो पर्सनैलिटी है ये किससे रिलेटेड है भाई? इड पर्सनैलिटी जो रिलेटेड है वो अपने अनकॉन्शियस माइंड से रिलेटेड है। जो Ego पर्सनैलिटी रिलेटेड है वो सबकॉन्शियस माइंड से रिलेटेड है, और जो SuperEgo पर्सनैलिटी रिलेटेड है वो किससे है? SuperEgo अनकॉन्शियस माइंड से रिलेटेड है। सॉरी एक सेकेंड रुको, यहाँ पे मैंने गलत लिख रखा है, कॉन्शियस माइंड से रिलेटेड है, ठीक है। इड किससे है? अनकॉन्शियस माइंड से। Ego किससे है? सबकॉन्शियस, और SuperEgo कॉन्शियस। ऐसे याद कर लेंगे। देखो जो सेक्सुअल एनर्जीज होती है वो हर वक्त थोड़ना है, वो दिमाग में कहीं ना कहीं सेव बना तो वो अनकॉन्शियस माइंड हो गया। एडजस्टमेंट करेगा कौन सा भाई? सबकॉन्शियस, बीच वाला दिमाग। और जो SuperEgo क्या होता है? त्याग बलिदान, ये चीज़ तो हम सोच समझ के करेंगे ना, तो that is called SuperEgo। तो ये क्या हुआ? SuperEgo, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पूरा अच्छे तरीके से ध्यान रखनी है। यहाँ एक छोटा सा और एग्जाम्पल मैं दे देती हूँ। So I think you got the point. तो थ्री माइंड्स, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस, सबको डिटेल्स याद रखना। बर्फ की चट्टान, एक सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ, इंटरेस्टिंग सा एग्जाम्पल है, तीनों माइंड बिल्कुल क्वाइट क्लियर हो जाएंगे। एक लड़की सड़क पे जा रही होती है, बहुत सुंदर लड़की होती है। अब भाई बहुत सुंदर लड़की को देखते ही लड़के के मन में आता है कि मैं छेड़ दूं इस लड़की को, ठीक है, ध्यान समझना। तो उसके मन में आया तो वो कौन सी पर्सनैलिटी हुई उसकी? इदम, क्योंकि वो उसी वक्त अपने आप को खुश करना चाहता था कि मैं लड़की को छेड़ के इंजॉय करूं, ये है वो है। तो कौन सी पर्सनैलिटी आई उसके इंसान मतलब माइंड में? इदम पर्सनैलिटी। लेकिन वो सोचता है यार यहाँ तो भीड़ भाड़ है, छेड़ूंगा फालतू में कहीं मेरे को जूते वुत्ते पड़ जाए, इससे अच्छा छोड़ मैं खाली स्थान पे जाके छेड़ूंगा। तो उसने एडजस्ट कर लिया स्थिति से, तो एडजस्ट कर लिया तो कौन सी पर्सनैलिटी आई उसके माइंड में? Ego personality. फिर जब वो खाली स्थान पे जाता है, जैसे ही उस लड़की के करीब जाता है तो उसको हाथ लगाने की कोशिश करता है, उसके माइंड में एकदम से ही होता है यार कहीं मेरी बहन भी तो ऐसे किसी स्थान पे हो सकती है, तो उस लड़की को छोड़ के चला जाता है। तो उसके मन में कौन सी पर्सनैलिटी आई? पराया है। आई मीन टू से आप समझ गए होंगे कि Sigmund Freud कहना चाहते हैं कि इंसान में तीनों टाइप की पर्सनैलिटीज होती हैं, तीनों टाइप के माइंड होते हैं। सिचुएशनल हम अपने अपने माइंड्स को क्या करते हैं, डील करते हैं। तो यहाँ पे आपको तीनों माइंड्स को प्रॉपर याद रखना है, तीनों टाइप की जो id, id Ego SuperEgo personalities है प्रॉपर याद रखनी है, ठीक है। इड जो है चाइल्डिश, अ, टाइप की पर्सनैलिटी होती है और सेटिस्फेक्शन करना चाहता है ये ह्यूमन बींग्स के अंदर। Ego जो है रियलिटी चेक करती है, रियलिस्टिक वे में इंसान को मतलब एडजस्टमेंट करवाती है, और SuperEgo वैल्यू, सोसाइटी, ऑनेस्टी, इन सब पे जो है क्या करती है, डील करती है। अब ये तो था Sigmund Freud का जो पर्सनैलिटी और माइंड को लेके इसने बात कही है। अब इसके अलावा जो Sigmund Freud हैं उसने एक डेवलपमेंट दिया है, psychosexual development. This is the question always comes in exam, always and always. Special PGT level पे क्वेश्चन कंफर्म आता है। Psychosexual development of Sigmund Freud, Hindi में बोलते हैं Sigmund Freud का मनोलैंगिक विकास, ठीक है। Sigmund Freud का मनोलैंगिक, आपको नाम से क्लियर, देखो मन लैंगिक, साइकोसेक्सुअल मतलब सेक्सुअल फॉर्म में Sigmund Freud कहता है कि इस तरीके से भी फ्रायड देखो कुछ अलग बात करता है। फ्रायड ने थ्योरी ही इस तरीके की दी है जब हम लिटरेचर पढ़ते हैं तो बहुत डीप चला जाता है Sigmund Freud का कॉन्सेप्ट, बट यहाँ शॉर्टली जानना है। तो Sigmund Freud क्या कहता है, भाई जो बच्चा है उसका पैदा होने से लेके ही लैंगिक तरीके से विकास हो जाता है, लेकिन पेरेंट्स को उसको समझना चाहिए किस तरीके से उसको डील करना है, लैंगिक विकास को कैसे बढ़ावा देना है, कैसे नहीं देना। बच्चे में हर स्टेज पे चीज़ें पाई जाती हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन याद रखना है कि साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट के कितनी स्टेजेस उसने दी हैं। तो उसने फाइव स्टेजेस दी हैं। कौन कौन सी? Oral stage, anal stage, phallic stage, latency stage, genital stage. Oral stage को हिंदी में बोलते हैं मुखावस्था, अनल स्टेज को बोलते हैं गुदा अवस्था, फैलिक स्टेज को बोलते हैं लैंगिक अवस्था, लेटेंसी स्टेज को बोलते हैं अव्यक्त अवस्था और जेनिशियल स्टेज को बोलते हैं जननांगी अवस्था। ठीक है, जीरो से दो, कई बार ये जीरो से डेढ़ भी मिल जाती है ऑप्शन में। यदि आपको जीरो से डेढ़ मिले तो जीरो से डेढ़ टिक कर देना, अदरवाइज जीरो से दो, नॉट ए बिग इशू। ये दो से तीन है, कई बार ऑप्शन में डेढ़ से तीन भी मिल जाती है। तो यदि आपको ऑप्शन में वन एंड हाफ डेढ़ वाला ऑप्शन मिले तो आप डेढ़ वाला टिक करेंगे, क्योंकि एक बार HTET में आया था और आंसर की ने डेढ़ वाला राइट बना था। ठीक है, फिर थ्री टू सेवन है, सेवन टू इलेवन है और इलेवन टू चलती रहती है। अब क्या है ये स्टेजेस? फ्रायड कहता है कि हर इंसान में लैंगिक कुछ चीज़ें होती हैं और वो उनको मतलब सेटिस्फाइड करना चाहता है। हर बच्चे में एक लिबिडो होती है। लिबिडो का क्वेश्चन HTET में थ्री टाइम्स आ चुका है, लिबिडो। अब क्वेश्चन आता है लिबिडो क्या होता है? लिबिडो एक टाइप की प्रवृत्ति होती है, एक टाइप की इंस्टिंक्ट होती है जो यौन ऊर्जा से संबंधित होती है। ठीक है, तो यौन ऊर्जा से संबंधित जो प्रवृत्ति होती है वो लिबिडो कहलाती है। तो ये क्वेश्चन काफी बार आया है। लिबिडो किसने दिया है? फ्रायड ने। लिबिडो किस पर्सनैलिटी में मिलता है? इड पर्सनैलिटी में मिलता है। लिबिडो होता क्या है? यौन ऊर्जा संबंधी। तो फ्रायड कहता है हर बच्चे में लिबिडो होता है हर स्टेज पे, किस स्टेज पे कैसे वो मूव करता है ये बताया है कि आप उसको कैसे आगे बढ़ाओगे। सो वेरी फर्स्ट हम चल पड़ते हैं ओरल स्टेज के ऊपर। ठीक है, तो सबसे पहले कौन सी स्टेज है? ओरल स्टेज। इसको बोलते हैं मुखावस्था। तो देखो नाम से ही क्लियर है, ओरल स्टेज। Sigmund Freud कहता है इन दिस एज जो लिबिडो होता है वो सेंटर होता है बेबी के माउथ में। कहने का मतलब इस एज में, नाम से ही क्लियर है, मुखावस्था। इस एज में बच्चा जो भी एक्टिविटीज करता है वो मुख से करता है। जैसे कि आपने देखा होगा बच्चा माँ का दूध पीता है तो ब्रेस्ट फीडिंग होती है। जैसे बच्चा हर चीज़ को आपको पता है ना सकिंग करता है, चूसता रहता है, काटता रहता है, तो उसके सभी एक्शन वो ना अपनी जो लिबिडो है उसको शांत करता है किससे? मुख के माध्यम से। और फ्रायड कहता है कि आप उसको शांत करने दो, वो ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है, वो अंगूठा चूस रहा है, मतलब लिमिटेड, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बट शांत करने दो। यदि मान लो आप शांत नहीं करने दो तो आप बच्चों को कहोगे नहीं मुंह में हाथ बिल्कुल नहीं डालता, अंगूठा को छूना ही नहीं, तो फ्रायड कहता है वो बच्चा बड़ा होके नेल बाइटिंग करने लग जाएगा, मतलब उसके अंदर नेगेटिव हैबिट्स जो है कहीं ना कहीं जन्म लेने लग जाती हैं।
तो आप बच्चों को मतलब एक लिमिट तक जो वो करना चाहता है उसको करने दो, लेकिन ये भी नहीं सारे दिन की वो अंगूठा काट रहा है ये वो है। तो फ्रायड कहता है यदि आप इनको फिक्स कर देते हैं, कहने का मतलब फिक्सेशन मतलब आप उनको बढ़ने नहीं देते उसकी इच्छाओं को, तो बच्चों को अलाउड नहीं करते, तो वो नेल बाइटिंग करने लग जाएगा, वो और नेगेटिव एक्टिविटीज़ करने लग जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है फ्रायड का कि हर स्टेज में लिबिडो होता है, उसके अकॉर्डिंग बच्चा काम करता है। तो पहली स्टेज में आपको क्वेश्चन सीधा सीधा आएगा एग्जाम में कि फ्रायड के हिसाब से किस अवस्था में बच्चा चीज़ों को काटना चूसना शुरू कर देता है। वो अग्रेसिव भी हो जाता है क्योंकि टीथिंग का टाइम आता है, टीथिंग आती है, हर चीज़ को मुंह में लेता है, तो लाइक that. तो you just remember this is the stage of psychosexual development, first stage oral stage. Second जो स्टेज होती है डेट इज अनल स्टेज, ठीक है। सेकंड स्टेज कौन सी है? अनल स्टेज, जिसको हम बोलते हैं गुदावस्था। ये गुदावस्था ब्लैडर, बाउल मतलब वॉशरूम से संबंधित है, यूरिन से संबंधित है। सिंपल सी भाषा में याद रखना, ये यूरिन से संबंधित है, वॉशरूम से संबंधित है। आपको पता है बच्चे दो टाइप के होते हैं यार, मतलब देखा है बच्चे हमेशा टू टाइप के होते हैं। एक तो होते हैं छोटे बच्चों की बात है ये, डेढ़ साल से तीन साल तक की, कि छोटे बच्चे यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं, फ्रीली वॉशरूम करते हैं, इधर उधर घूम फिर के वॉशरूम करते हैं। एक बच्चे ऐसे होते हैं जिसके पेरेंट्स ने उनको रूल समझाया होता है, बेटा ऐसे वॉशरूम नहीं करना, ऐसे नहीं करना, वॉशरूम आए तो आपको बताना है, ये है वो है, वो सिस्टम से वॉशरूम करता है। प्रेशर को, कई बच्चे होते हैं प्रेशर आता रहता है, वॉशरूम ही नहीं जाते, कई बच्चे फटाफट चले जाते हैं। तो फ्रायड कहता है कि जो बच्चे फटाफट वॉशरूम जाते हैं, घूम घूम के करते हैं, वो तो भविष्य में जाके कैसे बनते हैं भाई, वो इस टाइप की पर्सनैलिटी बनते हैं, ओपन माइंडेड बनते हैं, स्वच्छंद बनते हैं। और जिनको हमने सिस्टम में रखा होता है वो अनल एक्सपेल्सिव बच्चे बनते हैं, मतलब वो कैसे बनते हैं, वो एकदम ऑर्गेनाइज्ड बनते हैं, हर चीज़ को वेल ऑर्गेनाइज्ड रखते हैं, ठीक है। और जो मतलब ऑर्गेनाइज्ड बिहेवियर वाले नहीं होते तो वो क्या होते हैं, वो इधर वो भविष्य में जाके भी ऐसे बनते हैं, ठीक है। तो बच्चों को ऑर्गेनाइज्ड रखना चाहिए। आप वॉशरूम आपके बच्चे किस तरीके से जा रहे हैं वहाँ से आप बच्चे की पर्सनैलिटी पता कर सकते हो। डेढ़ से तीन साल का बच्चा यदि मजे कर रहा है, वॉशरूम को सारे घर में करता फिर रहा है, तो इसका मतलब वो भविष्य में जाके अच्छा बनने वाला नहीं है, वो बिल्कुल लापरवाह किस्म का बनेगा, फिजूल खर्ची वाला। और जो बच्चा सिस्टमेटिक है वो सिस्टमेटिक डिसिप्लिन बनेगा, ठीक है। थर्ड एज है फैलिक स्टेज, इंपॉर्टेंट एज है, यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। Phallic stage three to six year. Phallic stage में क्या है, प्राइमरी फोकस होता है बच्चे का सेक्सुअल ऑर्गन्स के ऊपर। मतलब इस एज में आके जो तीन से छः सात वर्ष के बच्चे होते हैं ना, वो अपने सेक्सुअल ऑर्गन्स को पहचान जाते हैं। मीन्स अब तक उनको नहीं पता होता कि they are a boy, they are girl. आप दो साल के बच्चे चाहे आपस में मतलब घूम रहे हैं, खेल रहे हैं, चाहे नेक्ड है पुराने ज़माने में, वो नहीं फील करते थे कि they are the girl, he is a boy. But इस एज में आके उनके लड़का लड़की का आभास उनको हो जाता है और वो अपने जो सेक्सुअल ऑर्गन्स होते हैं उनके साथ इंजॉय करते हैं, खेलते हैं, मतलब ये प्रवृत्ति होती है अकॉर्डिंग टू फ्रायड इस एज में, फैलिक स्टेज में, लैंगिक अवस्था के अंदर।
वो आप हमारे जो मतलब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है जो साइकोलॉजी में क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में आया है, इस क्वेश्चन को आपको फोकस करना है। इस टाइप में है ना, इस एज में दो कॉम्प्लेक्स आ जाते हैं, one is Oedipus complex, second is Electra complex. Oedipus and Electra, Oedipus भी बोल देते हैं, डजेंट मैटर, क्योंकि ये पूरी बड़ी कहानी है भाई। English literature में सोफोक्लीज का जो ओडिपस हीरो होता है, वो अपनी माँ को जैसे पसंद करता है, चलो ये English literature में कभी पढ़ाएंगे, छोड़ो, ये बड़ी अच्छी कहानी है कि इडिपस कॉम्प्लेक्स कैसे बना था, बट ये साइकोलॉजी से रिलेटेड नहीं है। एक्चुअली क्या होता है, एक सोफोक्लीज का एक वर्क है, तो उसमें राजा होता है, राजा को भविष्यवाणी कर देते हैं कि इस तेरी जो वाइफ है उसको, मतलब तेरा बेटा तेरी वाइफ को पसंद करेगा और ऐसे करके तेरी डेथ हो जाएगी, लाइक जो भी है। तो मतलब राजा को लगता है यार मेरा बेटा मेरी वाइफ को पसंद करेगा और मुझे मारेगा। तो जैसे ही उसके लड़के का जन्म होता है, राजा उसको बाहर निकाल देता है देश से कि भाई वो रहेगा ही नहीं तो कैसे अपनी माँ को पसंद करेगा। लेकिन होता क्या है, बहुत लंबे टाइम के बाद राजा किसी शिकार विकार पे जाता है, वो लड़का उसकी हेल्प कर देता है, मतलब सेम बॉय जो उसका खुद का लड़का जो उसने देश निकाला दिया होता है। थोड़ा फास्ट बता रही हूँ, जरूरी नहीं है यहाँ पे, बट पॉइंट है इसलिए बता रही हूँ। फिर वो लड़के को राजा जो है उसको बचा लाता है, तो राजा बड़ा खुश हो जाता है, मतलब वो लड़का राजा की जान बताता है तो राजा बड़ा खुश हो जाता है और राजा कहता है इतना बहादुर लड़का तो मेरे राज्य में होना चाहिए। देखो मतलब वो उसके राज्य में आ जाता है लड़का, ओडिपस उस लड़के का नाम होता है, और वो लड़का उसके राज्य में आ जाता है। तो जैसे ही लड़का उसके राज्य में आता है, वो उसकी मदर को देखता है, उसकी मदर बहुत सुंदर होती है, वो लड़का भी बहुत हैंडसम होता है, और वो दोनों एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं और वो दोनों शादी कर लेते हैं और राजा को मार देते हैं। सेम वही चीज़ें होती हैं। But when he come to know, जब उसको पता चलता है यार ये मेरी माँ है, और ऐसे ऐसे जब बाद में लोग कहते हैं तो कहावत है, वही कहानी है, सच्ची हो गई। फिर वो बहुत दुखी होता है और अपने आप को ब्लाइंड कर लेता है, वो भी मर जाती है, वो भी मर जाता है, मतलब ट्रेजेडी है। बट यहाँ पे आपको कोई लेना देना नहीं है। मेरा कहने का मतलब ये ओडिपस कॉम्प्लेक्स वहीं से आया है कि लड़का अपनी माँ को पसंद कर रहा है तो उस लड़के का नाम ओडिपस होता है, बट बाद में वो खुद को ब्लाइंड कर लेता है जब, क्योंकि अननोइंगली उसने शादी की थी, उसको थोड़ा ना पता था वो उसकी माँ है, ठीक है। तो इडिपस और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स कई बार क्वेश्चन आता है। तो इडिपस मैंने कहानी सुना दी तो तुम्हें याद रहेगा, ओडिपस एक लड़का माँ के लिए अट्रैक्ट, मतलब इसमें मेल चाइल्ड अपनी मदर के लिए अट्रैक्ट रहता है हर तरीके से। ऑप्शन होंगे अट्रैक्शन है, फिजिकल अट्रैक्शन है, तो आपको ध्यान रखना है हर तरीके का अट्रैक्शन जो है इसके अंदर होता है ओडिपस कॉम्प्लेक्स। इलेक्ट्रा ई से स्त्रीलिंग, ई से गर्ल, तो गर्ल चाइल्ड जब अपने फादर के लिए अट्रैक्ट होती है, डेट इज इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। सुन के आपको अजीब लग रहा होगा क्योंकि इंडिया में ये सब चीज़ कॉमन नहीं है, बट विदेशों में ये होता है। And I am the student of English literature, तो English literature में बहुत कॉमन है, ऐसे ऐसे बहुत सारे नॉवेल्स हमने पढ़े हुए हैं। डी एच लॉरेंस का सन्स एंड लवर्स था, जो एम ए इंग्लिश उनको पता है। तो मतलब ये चीज़ें ब्रिटेन वगैरह में बहुत कॉमन है, मदर फादर बेटे का रिलेशन ये वो सब कुछ। But our India is so good, blessed with the good relations.
तो कहने का मतलब बच्चे में ये प्रवृत्ति आ जाती है, बट वो डिपेंड करता है घर के माहौल पे, आप उन प्रवृत्तियों को बढ़ावा दे रहे हैं नहीं दे रहे, लाइक जो भी है, ठीक है। तो आपको एग्जाम के लिए सिर्फ इतना याद रखना है कि इडिपस इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स किस एज में आ जाते हैं, तो फैलिक स्टेज में। फोर्थ जो स्टेज होती है that is called latency stage. Fourth stage होती है कौन सी guys? Latency stage, most most important, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। लेटेंसी स्टेज की जो एज है चाइल्डहुड वाली होती है, ठीक है। तो चाइल्ड साइकोलॉजी में चाइल्डहुड एज बहुत मैटर करती है। तो इस एज में क्या होता है, कोई भी फैलिक, कोई भी सेक्सुअल चीज़ें नहीं होती, बच्चा इस तरीके से कोई अट्रैक्ट नहीं होता, वो स्कूल जाता है, वो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ करता है, पीयर ग्रुप्स के साथ खेलता है। तो क्वेश्चन एक बार HTET में ये आया था 2013 में कि स्कूल गोइंग एज कौन सी होती है, तो बच्चे कह रहे हैं चाइल्डहुड, बट ऑप्शन में तो चाइल्डहुड है ही नहीं। फ्रायड के ऑप्शन दे रखे थे, मुखावस्था, गुदावस्था, लेटेंसी स्टेज। तो लेटेंसी स्टेज क्या होती है? स्कूल गोइंग, न्यू स्किल्स सीखना, क्यूरियोसिटी, ये लेटेंसी स्टेज होती है। इसमें कोई भी सेक्सुअल डेवलपमेंट नहीं होता, इसलिए इसको सुप्तावस्था भी कहते हैं। तो ये भी ध्यान रखना, लैंगिक विकास की सुप्तावस्था किसको कहा जाता है? लेटेंसी स्टेज। और लास्ट जो स्टेज है वो जेनिशियल जो स्टेज होती है, जेनिशियल स्टेज के अंदर क्या होता है, बिल्कुल बायोलॉजिकल पूरा डेवलपमेंट हो जाता है और हर चीज़ जो तीनों स्टेजेस में जो लैंगिक डेवलपमेंट होता है वहाँ वो कंप्लीट हो जाता है। And girls boys they are attract to each other. तो बायोलॉजिकल डेवलपमेंट की फाइनल स्टेज होती है गाइज जेनिशियल स्टेज। तो ये थे Sigmund Freud के पांचों डेवलपमेंट। इसके अलावा Sigmund Freud ने ड्रीम्स पे बात की है कि सपनों से भी इंसान की पर्सनैलिटी का पता लगा सकते हैं, भाई किसी इंसान की पर्सनैलिटी कैसी है, ब, आ, किस टाइप के इंसान ड्रीम लेता है। कोई भूतों वाले ड्रीम लेता है तो वो बंदा डरावना होता है, ना कि शक्तिशाली होता, मतलब डरपोक होता है। तो ड्रीम्स भी हमारे माइंड को एनालाइज कर सकते हैं। So guys, hope so you like my uh, description about Sigmund Freud, and it's 1 and 2 questions sure I will uh, sure की एग्जाम में आने वाली हैं। आपको uh, दिल से यदि अच्छे लगे, मैं कभी किसी बच्चे को कंपेल नहीं करती, कभी वीडियो के शुरू में नहीं कहती लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आपको दिल से मेरी वीडियो, मेरे एफर्ट्स आपके लिए अच्छे लगते हैं। सो लास्ट में मैं ज़रूर कहूँगी कि आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक कर दें। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं वीडियोस बेशक कम डालती हूँ बट मैं ऑलवेज जब भी डालूंगी हमेशा एग्जाम के एक या दो नंबर की वीडियो डालूंगी। और साइकोलॉजी तो मैंने लगभग पूरी ही करवा रखी है, तो साइकोलॉजी की टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। So guys, if you like then don't forget to like my channel, don't forget to share and don't forget to subscribe. और बेल आइकन जरूर दबा लें। और किसी को नोट्स या स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। You can take the screenshot. I have academy in Haryana Panipat, but lockdown में बेशक फ़ोन ना करें क्योंकि नोट्स बाद में ही कोरियर हो पाएंगे। So have a nice day, thank you so much, keep watching, keep sharing, stay connect with me, bye bye, take care.